नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Laxmi Sharma health and beautytips में। और दोस्तों आज की इस वीडियो में चलिए आज हम सभी जानते हैं कि pregnancy में आम खाने चाहिए या नहीं, क्या pregnancy में आम खाना सुरक्षित है या नहीं। तो इसी की जानकारी आज की इस वीडियो में हम आप सभी लोगों के लिए लेकर हाजिर हैं। और दोस्तों आम के लिए कुछ ज़रूरी सवालों को हमने आपके उठाया है और आज की इस वीडियो में हमने कोशिश करी है उन सही सवालों के जवाब देने की। तो आज की इस वीडियो में आम से रिलेटेड pregnancy में आम कितना सही है, कितना गलत है, इसके कुछ फ़ायदे भी हम आपको बताने वाले हैं और कुछ नुकसान भी आपको बताएंगे, जिससे आप खुद ब खुद तय कर लेंगी कि आपको pregnancy में आम खाना है या नहीं। तो वीडियो को स्टार्ट करें उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो सबसे पहले पाने के लिए इस बेल आइकन पर क्लिक करके इस ऑल के बटन को प्रेस करें। दोस्तों pregnancy एक ऐसा टाइम है जब महिला को कई सारे स्वादिष्ट व्यंजन और आहार खाने की तीव्र इच्छा होती है। ऐसे में बात जब फलों के राजा आम की हो रही हो तो उसके तो कहने ही क्या। जब एक जनरल व्यक्ति आम के लजीज और मीठे स्वाद के मज़े उठाने से खुद को नहीं रोक पाता तो एक प्रेग्नेंट लेडी खुद को कैसे रोकेगी। वहीं कई महिलाएं ऐसी होती है जिसके मन में खा, इसे खाने को लेकर बड़ी कन्फ्यूज़न होती है। वो कन्फ्यूज़न इसलिए होती है क्योंकि उनके बड़े बुजुर्गों ने खाने पीने को लेकर उनको सख्त हिदायत दी होगी कि ये खाना चाहिए, ये नहीं खाना चाहिए, जो कि उनकी बात कुछ हद तक सही भी है। खाने पीने का pregnancy में तो विशेष ध्यान रखना पड़ता है। लेकिन इन्हीं सब उलझनों को दूर करने के उद्देश्य से आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे आम खाने के फ़ायदे, कुछ नुकसान और कुछ ज़रूरी क्वेश्चंस के जवाब। तो चलिए दोस्तों जानते हैं। तो दोस्तों इसके फ़ायदे और नुकसान बताए उससे पहले कुछ क्वेश्चन ले लेते हैं। पहला क्वेश्चन है जो सबसे ज़रूरी है वो ये है कि क्या गर्भावस्था के दौरान आम खाना सुरक्षित है। तो दोस्तों विशेषज्ञों के मुताबिक गर्भावस्था के दौरान मुख्य रूप से एक महिला को energy, protein, fatty acid, folate, calcium, iron के साथ विटामिन ए और विटामिन सी जैसे पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है। इन सभी पोषक तत्वों की मौजूदगी आम में पाई जाती है। वहीं दूसरी ओर डाइटिशियन भी pregnancy के दौरान खास तौर पर फोलिक एसिड के साथ विटामिन ए और विटामिन सी की पूर्ति के लिए आम खाने की आपको सलाह देते हैं। तो इन सब बातों पर अगर गौर करें तो ये माना जा सकता है कि अगर कुछ कम मात्रा में आप आम का सेवन करें तो यह पूरी रूप से सुरक्षित है, आप इसे खा सकती हैं लेकिन कम मात्रा में। अब बात करते हैं दूसरे मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन की कि pregnancy में एक दिन में कितने आम आप खा सकते हैं।
तो दोस्तों, pregnancy के दौरान हर रोज़ ली जाने वाली आम की सुरक्षित मात्रा की अगर बात करें तो दिन में करीब आधा कप कटे हुए आम का आप सेवन कर सकती हैं। जी हाँ, वहीं सबकी गर्भावस्था एक जैसी नहीं होती, ये सब आपको पता है, सबका शरीर अलग अलग होता है। तो इस दौरान आम की खाने की मात्रा में आप बदलाव कर सकते हैं, इसे कम भी खा सकते हैं और अपनी ज़रूरत के हिसाब से ज़्यादा भी खा सकते हैं। लेकिन हम आपको एक बात ज़रूर बता दें कि आपको आम खाना है या नहीं खाना है, आपकी मेडिकल कंडीशन पर इसका असर होगा, तो आप अपने डॉक्टर से एक बार ज़रूर पूछ लें कि आप कितना आम खा सकती हैं। अब दोस्तों, तीसरे क्वेश्चन की बात करते हैं कि pregnancy के दौरान आम का सेवन कब करना चाहिए, क्योंकि दोस्तों timing is very very important. तो गर्भावस्था में आम खाने का सही समय की अगर बात करें तो विशेषज्ञों के मुताबिक पहली और तिमाही में आम खाने के ज़्यादा फायदे हासिल आप कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये तो थे कुछ ज़रूरी क्वेश्चंस के आंसर। अब आपको बताते हैं सबसे पहले आम खाने के pregnancy में क्या-क्या फ़ायदे हो सकते हैं, उसके बाद कुछ नुकसान भी आपको बताएंगे। तो दोस्तों, आम विटामिन सी का एक अच्छा सोर्स है जो आयरन को अवशोषण करने में मदद करता है। तो इस हिसाब से ये कहा जाता है कि आयरन की कमी से होने वाली जो एनीमिया की समस्या होती है उसको दूर करने में आम बहुत हद तक राहत दिलाने में सहायक होता है। तो इससे आपका एनीमिया का बचाव हो जाता है। इसके अलावा दोस्तों, आम में फोलिक एसिड का अच्छा सोर्स होता है। विशेषज्ञ भी इस दौरान फोलिक एसिड युक्त खाद्य पदार्थों को खाने की आपको सलाह देते हैं। कारण यह है कि यह भ्रूण के विकास में सहायक माना जाता है। साथ ही इससे बच्चे में न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट, एक तंत्रिका संबंधित ये विकार होता है, इसका होने का खतरा काफ़ी कम हो जाता है। तो दोस्तों, बात करें तीसरे फायदे की तो ये पाचन में आपके सुधार करता है। जी हाँ, आम फाइबर का एक अच्छा सोर्स है। डाइटरी फाइबर की मौजूदगी के कारण ये पाचन में सुधार करने में काफ़ी हद तक हेल्पफुल होता है। वहीं कब्ज जैसी समस्या से राहत दिलाने में भी है बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। ऐसे में ये कहना गलत नहीं होगा कि pregnancy के दौरान होने वाली कब्ज की समस्या को दूर करने में आम लाभकारी होता है। दोस्तों, आम विटामिन ए से युक्त होता है और इसमें एंटीऑक्सीडेंट भी भरपूर मात्रा में होते हैं। और दोस्तों, pregnancy में एक नॉर्मल सी प्रॉब्लम होती है मॉर्निंग सिकनेस, उससे ही आपको आराम दिलाता है। जी हाँ दोस्तों, आम में मौजूद पोषक तत्वों की तरह ही इसमें विटामिन बी सिक्स भी उपलब्ध होता है। वहीं विशेषज्ञों का मानना यह है कि यह विटामिन गर्भावस्था में होने वाली इस समस्या से काफ़ी हद तक आपको राहत दिलाता है। और दोस्तों, आम मैग्नीशियम का भी बहुत अच्छा सोर्स है। मैग्नीशियम का शरीर में होना बहुत आवश्यक होता है। ये भ्रूण के विकास में आने वाली जो बाधाएं होती है, प्रॉब्लम्स होती है, उनको दूर कर सकता है। साथ ही गर्भावस्था के दौरान रक्तचाप जैसे कि प्रिक्लेम्सिया जैसे बीमारियों से बचाव करने में काफ़ी हद तक सहायक होता है। तो इस हिसाब से भी आम बहुत लाभदायक है। तो ये तो थे pregnancy में आम खाने के फ़ायदे, लेकिन आप नुकसान भी एक बार इसके कुछ जान लीजिए। अगर आप ज़्यादा मात्रा में इसका आम का सेवन कर लेते हैं, पहले एक चीज़ क्लियर कर ली है हमने वैसे भी, लेकिन एक बार और बता देते हैं कि अगर आप आम कम मात्रा में खाएंगे तो आपको कोई नुकसान नहीं होगा, लेकिन अगर ज़्यादा मात्रा में खाएंगे तो उसके क्या-क्या नुकसान हो सकते हैं ये जान लीजिए। तो दोस्तों, ज़्यादा मात्रा में अगर आम खाते हैं तो इससे डायरिया की समस्या पैदा हो सकती है। जी हाँ, हालांकि आम का ग्लाइसेमिक इंडेक्स मध्यम है, मतलब मीडियम है, लेकिन इसका अगर ज़्यादा मात्रा में सेवन कर लें तो pregnancy में डायबिटीज़ का खतरा आपको पैदा कर सकता है ये। इसके अलावा आम से आपको एलर्जी भी हो सकती है, क्योंकि कुछ महिलाओं की त्वचा पर खुजली और सूजन की समस्या इससे देखने को मिली है, लेकिन उन्होंने आम की बहुत ज़्यादा मात्रा का सेवन किया था। और दोस्तों, आम में कार्बोहाइड्रेट की मात्रा भी ज़्यादा पाई जाती है। इसका सीधा सा मतलब ये है कि इसके सेवन से आपके वजन बढ़ने का ये कारण बन सकता है, बहुत तेज़ी के साथ ये वजन बढ़ा सकता है। तो दोस्तों, I hope कि आपको आम से संबंधित pregnancy में आम की क्या-क्या प्रॉब्लम्स होती है, किन-किन ज़रूरी सवालों के आपको जवाब देने चाहिए थे, वो सारे हम दे सारी जानकारी को अच्छी तरह से समझ चुके होंगे।
और आप चुके।
तो दोस्तों, इसी उम्मीद से हमारी ये वीडियो होती है यहीं समाप्त। उम्मीद करता हूँ वीडियो और जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो एक प्यार भरा लाइक दें, शेयर करें, और अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं। धन्यवाद दोस्तों।